विराट कोली ने सेंचरी स्कोर करने के बाद फोन किया अपनी वाइफ अनुश्का शर्मा को और की उनसे वीडियो कॉल पे बात विराट और अनुश्का का ये प्यार देख कर नेटिजन्स ने कहा, इस इस अदॉराबल विराट कोली और अनुश्का शर्मा ने 2017 में शादी की and in 2021, they welcomed their first child, Vamika दोनों अपने professional commitments के साथ busy रहते हैं लेकिन जब भी उन्हें मौका मिलता है, वो एक दूसरे के साथ time spend करने की कोशिश करते हैं अनुश्का विराट के हर मैच के बाद उनके लिए social media post भी शेर करती हैं and even attends his matches whenever possible विराट भी कहते हैं कि अनुश्का ने हर उतार चड़ाव में उनका साथ दिया है and credits her for changing him as a person It's no surprise then कि जब विराट कोली ने चार साल बाद एक tournament में century score की उन्होंने अपनी wife अनुश्का को call किया Cameras ने विराट को अनुश्का से video call पे बात करते हुए capture किया और अपनी wife से बात करते हुए वो बहुत खुश लग रहे थे Fans appreciated it as a beautiful moment and showered their love on the star couple But in some not so good news for the couple अनुश्का शर्मा के bodyguard को helmet ना पहन कर motorcycle चलाने की वज़े से fine भरनी पड़ी है जी हाँ, जैसे ही अनुश्का और उनके ड्राइवर का बिना helmet पहने बाइक चलाने का विडियो वाइरल हुआ, मुंबाई पुलीस की नजर उन पर पड़ी अनुश्का's bodyguard has reportedly been fined rupees 10,500 by the Mumbai police for riding a bike without a helmet and a license Well, एक बात तो अच्छी है कि safety comes first and so does the law फिर चाहे बाइक पर आप और हम हो या फिर कोई celebrity झाल झाल कि झाल कि तुआ यूब्स स्बस्थ्स कि वो कि भी हमें झाल भी हुआ